हेलो एवरिवन, वेलकम टू माँ चैनल फजिक्सपाई नीतू टूड़ी वी विल डिसकस ओन इफेक्ट ओफ शेप ओफ अफ अर्थ ओन एक्सलेशन डू टू ग्रेविटी means अर्थ की शेप की वज़ा से एक्सलेशन डू टू ग्रेविटी किस तरह से चेंज करती है देखो हमें पता है जो अर्थ है वो परफेक्टली सफेरिकल तो नहीं है हम उसको ऐसी कंसीडर कर लेते हैं बट बेसिकली जो अर्थ है वो किस शेप की है elliptical shape की है इस तरह से हाँ तो माहलो यह आपके पास अर्थ है elliptical shape की हाँ तो अब देखते हैं पर अक्सलेशन डू टू ग्रेविटी किस किस तरह से वेरी करेगी equator and falls पे देखो यह जो होती है यह वाले यह क्या है आपके पास इस तरह से ये क्या है आपके पास ये आपके पास equator होती है ये वर है ना equator है ये तो आपके राइडाउन कर लेते हैं देखो ये equator है और ये क्या होता है यापे पोल ये कौन सा होता है North Pole और ये कौन सा है South Pole clear है अब देखो अगर हम इसके radius की बात करें तो radius जो आपके पास pole का होगा वो कम है किसके comparison में equator का, देखो दिख रहा है यहाँ पे equator का radius क्या होगा, ज्यादा अगर हम इसे denote कर लें यहाँ पे r equator या r equator हो गया और इसे हम कर देते हैं r poles r p, तो देखो जो equator का radius है वो ज्यादा है as compared to radius of pole तो हम यहाँ पे राइडाउन कर लेते हैं क्या देखो, जाओ के पास radius है किसका equator का वो greater than है radius of pole यहाँ से clear है यह वाले बात अब अगर हमें value देखनी है acceleration due to gravity की तो हमें पता है acceleration due to gravity उसका formula क्या होता है acceleration due to gravity का formula क्या होता है देखो, यहाँ प्रफ वक में भी कर सकते हो acceleration due to gravity यहाँ पर यहाँ पर we know acceleration due to gravity g की value क्या होती है capital G m divided by r square acceleration due to gravity radius से कैसे vary करते है inversely means अगर radius ज़ादा होगा तो acceleration due to gravity की value कम होगी inversely vary कर रहा है और अगर radius कम है तो acceleration due to gravity की value ज़ादा होगी clear? तो देखो, अब यह equator है यहाँ पर equator में radius की value क्या है आपके पास? ज़ादा है तो इसका मतलब यहाँ पर जो आपके पास acceleration due to gravity की value है वो क्या होगी? कम होगी g की value क्या होगी? equator पे less होगी equator पे और poles पे क्या होगी g की value? more होगी यहाँ पर ज़ादा होगी because इसका radius क्या है? इसका radius poles का कम है तो acceleration due to gravity की value क्या होगी? यहाँ ज़ादा और equator पे कम होगी अब यहाँ भी write down कर सकते हो equator का radius क्या है? pole के radius से ज़ादा है और यह inversely vary करता है acceleration due to gravity से तो जो acceleration due to gravity की value होगी equator पे वो क्या होगी? less than होगी as compared to acceleration due to gravity की value जो poles पे होगी इस तरह से आप write down कर सकते हो कई बरी short question में आ सकता है कि कहाँ पे acceleration due to gravity की value ज़ादा होगी और कहाँ पे कम होगी? clear? और हम क्या कह सकते है कि जैसे हम देखो कहाँ से अगर हम equator से pole की तरफ को move करेंगे तो acceleration due to gravity की value क्या होती जाएगी? increase होती जाएगी देखो यह equator पे कम है और poles पे ज़ादा है जैसे equator से pole की तरफ को move करेंगे तो acceleration due to gravity की value क्या होगी? increase होगी इस तरह से भी question पूर सकते हैं और अगर हम pole से equator की तरफ को आएंगे तो acceleration due to gravity की value क्या होगी poles पे ज़्यादा है और equator पे कम होती है तो decrease होती हुए आईगी अगर हम pole से equator की तरफ को जाएं clear होगी है वाली चीज आपको यहां से बस यही चीज यहां पे write down की है देखो क्या क्या हमने write down किया हुआ है as we know earth is not perfectly spherical in shape but it is elliptical in shape elliptical in shape होती है उसके बाद हमें पता है acceleration due to gravity की value किसके बराबर होती है capital G m divided by r square radius के कैसे vary करती है inversely vary करती है it is clear from the formula that value of g varies inversely with radius radius के साथ हो inversely vary कर रही है है ना फिर उसके बाद देखो हमने यहां पे क्या write down किया हुआ है the equator radius is greater than polar radius equator का radius ज़्यादा है किसके polar radius से so gravity on equator is less than poles तो gravity क्या होगी equator पे कम होगी poles के comparison में because inversely vary करता है हो radius से ठीक है as we move from equator to poles equator से अगर हम poles की तरफ को move करेंगे तो gravity की value क्या होगी increase because यहां कम है यहां ज़्यादा है as we move from equator to poles gravity increases gravity increase होती रहेगी and as we move from poles to equator अगर poles से लेके equator तक move कर रहे हो आप हाना तो poles पे g की value ज़्यादा है equator पे कम है तो acceleration due to gravity की value क्या होगी decrease होगी यही चीज़ लाइड आउन देखे देखो as we move from poles to equator poles से equator की तरफ को move करेंगे gravity decreases gravity decrease होनी start हो जाएगी clear देखो छोटा सा topic था I think आपको clear हो गया okay thank you